नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel knowledge पंडित पर। मैं रंजीत पांडे आज आपके लिए जीके की सीरीज में 100 क्वेश्चंस लेकर आया हूं। प्रीवियस ईयर्स इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। हाल ही में एसएससी के नोटिफिकेशन आए हैं और गवर्नमेंट एग्जाम के जो भी स्टेट लेवल पर एग्जाम हो रहे हैं उनमें भी ये प्रश्न पूछे जा सकते हैं, तो रिवीजन कर लीजिए। 100 प्रश्न हैं वन लाइनर में, जल्द ही वीडियो कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का ये जीके का वीडियो। सबसे पहला प्रश्न आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, मांडा किस नदी के किनारे स्थित है? तो मांडा चेनाब नदी के किनारे स्थित है। सिंधु घाटी स्थल कालीबंगन किस प्रदेश में है? तो कालीबंगन राजस्थान प्रदेश में स्थित है। सिंधु घाटी के लोग किस में विश्वास करते थे? तो सिंधु घाटी के लोग मातृ शक्ति में विश्वास करते थे। प्राचीनतम विवाह संस्कार का वर्णन करने वाला विवाह सूक्त किस में पाया जाता है? तो विवाह सूक्त जो है यह ऋग्वेद में पाया जाता है। ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी किसे माना गया है? तो सरस्वती नदी को ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी माना गया है। यज्ञ संबंधी विधि विधानों का पता किसमें पता चलता है? तो यज्ञ संबंधी विधि विधानों का पता यजुर्वेद से पता चलता है। वेदों की संख्या कितनी है? तो वेदों की संख्या 4 है, ऋग्वेद, अथर्ववेद, सामवेद और यजुर्वेद। प्रसिद्ध गायत्री मंत्र कहाँ से लिया गया है? तो प्रसिद्ध गायत्री मंत्र ऋग्वेद से लिया गया है। प्रथम मगध साम्राज्य का उत्कर्ष किस सदी में हुआ था? तो छठी सदी ईसा पूर्व प्रथम मगध साम्राज्य का उत्कर्ष हुआ था। भारत में सिक्कों या मुद्रा का प्रचलन कब प्रारंभ हुआ? तो यह मुद्रा का प्रचलन 600 ईसा पूर्व में प्रारंभ हुआ था। वासुदेव कृष्ण की पूजा सर्वप्रथम किसने आरंभ की थी? तो सातवाहनों ने वासुदेव कृष्ण की पूजा सर्वप्रथम आरंभ की थी। सारनाथ में बुद्ध का प्रथम प्रवचन क्या कहलाता है? तो इसे हम धर्मचक्र प्रवर्तन के नाम से जानते हैं। महावीर ने जैन संघ की स्थापना कहाँ पर की थी? तो महावीर जी ने जैन संघ की स्थापना पावापुरी में की थी। भारत में सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप कहाँ पर स्थित है? तो सांची में भारत में सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप स्थित है। अशोक के शासनकाल में बौद्ध संगीत किस नगर में, संगति किस नगर में आयोजित हुई थी? तो अशोक के शासनकाल में बौद्ध संगति पाटलिपुत्र नगर में आयोजित हुई थी। मौर्य काल के गुप्तचरों को क्या कहा जाता था? तो इन्हें हम गूढ़ पुरुष के नाम से जानते हैं। मेगास्थनीज की पुस्तक का नाम क्या था? तो इंडिका मेगास्थनीज की पुस्तक का नाम था। श्रीनगर की स्थापना किस मौर्य शासक ने की थी? तो सम्राट अशोक ने श्रीनगर की स्थापना की थी। प्राचीन काल में कलिंग का महान शासक कौन था? तो खारवेल प्राचीन काल में कलिंग का महान शासक था। कण्व या काण्व वंश का संस्थापक कौन था? तो वसुदेव कण्व या काण्व वंश के संस्थापक थे। तक्षशिला विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थित है? तो पाकिस्तान में तक्षशिला विश्वविद्यालय स्थित है। तमिल काव्य ओडिसी कहाँ पर, तमिल काव्य का ओडिसी कहा जाता है किसे? तो मणिक मेकलई को तमिल काव्य का ओडिसी कहा जाता है। गुप्तकालीन पुस्तक नवनीतकम का संबंध किससे है? तो गुप्तकालीन पुस्तक नवनीतकम जो है चिकित्सा से संबंधित पुस्तक है। गुप्त शासकों की सरकारी या दरबारी भाषा क्या थी? तो गुप्त शासकों की सरकारी या दरबारी भाषा संस्कृत हुआ करती थी। किस गुप्त शासक ने दक्षिणापथ में स्थित 12 राज्यों पर धर्म विजय प्राप्त की थी? तो समुद्रगुप्त ने 12 राज्यों पर धर्म विजय प्राप्त की थी। बाल विवाह की प्रथा किस काल में आरंभ हुई थी? तो गुप्त काल में बाल विवाह की प्रथा आरंभ हुई थी। गुप्तकालीन शासन प्रणाली किस प्रकार की थी? तो यह राजतंत्रात्मक शासन प्रणाली थी। दक्षिण भारत का संदर्भ में एरीपत्ति का अर्थ क्या था? तो जलाशय की भूमि को एरीपत्ति के नाम से दक्षिण भारत में जानते हैं। किस व्यक्ति को द्वितीय अशोक कहा जाता है? तो हर्षवर्धन को द्वितीय अशोक की संज्ञा दी गई है। हर्षवर्धन अपनी धार्मिक सभाएं कहाँ किया करता था? तो प्रयाग में हर्षवर्धन अपनी धार्मिक सभाएं किया करता था। मानव द्वारा सर्वप्रथम प्रयुक्त अनाज कौन सा था? तो चावल मानव के द्वारा सबसे पहले प्रयुक्त अनाज था। हेरोडोटस के विवरण से भारत के किस अन्य देश के साथ संबंधों का पता चलता है? तो भारत के ईरान के साथ संबंधों का पता चलता है। मेहरौली के जंग रहित लोह स्तंभ किसने स्थापित किए थे? तो गुप्त वंश के शासकों ने मेहरौली के जंग रहित लोह स्तंभ को स्थापित किया था। हिंदू विधि पर एक पुस्तक मिताक्षरा किसने लिखी है? तो हिंदू विधि पर एक पुस्तक मिताक्षरा विज्ञानेश्वर ने लिखी है। विक्रमशिला शिक्षा केंद्र के संस्थापक का नाम क्या है? तो धर्मपाल विक्रमशिला शिक्षा केंद्र के संस्थापक का नाम है। उस शासक का नाम क्या है जिसने विजय स्तंभ या कीर्ति स्तंभ का निर्माण कराया? तो राणा कुंभा ने विजय स्तंभ या कीर्ति स्तंभ का निर्माण कराया। खजुराहो स्थित मंदिरों का निर्माण किसने कराया था? तो चंदेल राजपूतों ने खजुराहो स्थित मंदिरों का निर्माण कराया था। 13वीं शताब्दी में राजस्थान के माउंट आबू में प्रसिद्ध दिलवाड़ा मंदिर किसने बनवाए थे? तो प्रसिद्ध दिलवाड़ा मंदिर तेजपाल ने बनवाए थे। किस शासक का काल कन्नड़ साहित्य की उत्पत्ति का काल माना जाता है? तो राष्ट्रकूट का काल कन्नड़ साहित्य की उत्पत्ति का काल माना जाता है। राष्ट्रकूट काल में राष्ट्र या प्रांत का प्रधान क्या कहलाता था? तो प्रधान प्रांत का जो था वह राष्ट्रपति कहलाता था। चोल राजाओं ने किस धर्म को संरक्षण प्रदान किया था? तो शैव धर्म को संरक्षण प्रदान किया था। किस राष्ट्रकूट शासक ने रामेश्वरम में विजय स्तंभ एवं देवालय की स्थापना करवाई थी? तो कृष्ण तृतीय ने रामेश्वरम में विजय स्तंभ और देवालय की स्थापना करवाई थी। युद्ध में विशेष दिखाने वाले को, विशेष योग्यता दिखाने वाले योद्धा को कौन सी उपाधि दी जाती थी? तो क्षत्रिय शिखामणि की उपाधि दी जाती थी। मत्तविलास प्रहसन नाटक का रचयिता कौन है? तो महेंद्र वर्मन प्रथम मत्तविलास प्रहसन नाटक के रचयिता हैं। मंदिर स्थापत्य कला की द्रविड़ शैली का आरंभ किस राजवंश के समय में हुआ था? तो यह पल्लव राजवंश के समय में हुआ था। महमूद गजनवी ने भारत पर कितनी बार आक्रमण किया था? तो 17 बार आक्रमण किया था। भारत में मुस्लिम राज का संस्थापक कौन माना जाता है? तो मोहम्मद गौरी माना जाता है। कुतुब मीनार के कार्य को किसने पूरा किया था? तो इल्तुतमिश ने कुतुब मीनार के कार्य को पूरा किया था। नहर निर्माण कराने वाला दिल्ली का प्रथम सुल्तान कौन था? तो गयासुद्दीन तुगलक था।
मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु कहाँ पर हुई थी? तो थट्टा नामक स्थान पर मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु हुई थी। रजिया सुल्तान किसकी बेटी थी? तो यह इल्तुतमिश की बेटी थी। अलबर्नी किसके शासनकाल में इतिहासकार था? तो महमूद गजनवी के शासनकाल में इतिहासकार था। लोधी वंश का संस्थापक कौन था? तो बहलोल लोधी लोधी वंश का संस्थापक था। कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी कहाँ पर थी? तो लाहौर में कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी थी। किसने सल्तनत काल में प्रचलित डाक व्यवस्था का विस्तृत विवरण दिया था? तो इब्न बतूता ने विस्तृत विवरण दिया था। नई फारसी काव्य शैली सबक ए हिंद अथवा हिंदुस्तानी शैली के जन्मदाता कौन थे? तो अमीर खुसरो इस शैली के जन्मदाता माने जाते हैं। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब हुई थी? तो 1336 ईस्वी में हुई थी। अटाला मस्जिद कहाँ पर स्थित है? तो यह जौनपुर में स्थित है। 1565 ईस्वी में कौन सा प्रसिद्ध युद्ध हुआ था? तो तालीकोटा का प्रसिद्ध युद्ध हुआ था। किस विजयनगर साम्राज्य में उम्मातूर के विद्रोही सामंत गंगराय का दमन किया था? तो विजयनगर सम्राट ने उम्मातूर के विद्रोही सामंत गंगराज का दमन किया था, उनका नाम था कृष्णदेवराय। बुद्ध और मीराबाई के जीवन दर्शन में क्या मुख्य साम्य था? तो संसार दुखपूर्ण है, इनके द्वारा यह कहा गया था। भक्ति आंदोलन का आरंभ किसके द्वारा हुआ था? तो अलवार और नयनार संतों द्वारा आरंभ हुआ था। भक्ति आंदोलन के दौरान असम में किसने इस आंदोलन का प्रतिनिधित्व किया था? तो शंकर देव ने असम में प्रतिनिधित्व किया था। भक्त तुकाराम कौन से मुगल सम्राट के समकालीन थे? तो जहांगीर मुगल सम्राट के समकालीन थे भक्त तुकाराम। प्रसिद्ध सूफी संत सलीम चिश्ती कहाँ रहते थे? तो यह फतेहपुर सीकरी में रहते थे। महिला सूफी राबिया कहाँ की थी? तो यह बसरा स्थान पर रहती थी। शेरशाह की महानता का द्योतक क्या है? तो प्रशासनिक सुधार इसकी महानता का द्योतक है। भारत में ग्रैंड ट्रंक रोड किसने बनवाई थी? तो शेरशाह सूरी ने बनवाई थी। प्रसिद्ध संगीतज्ञ तानसेन का मकबरा कहाँ पर स्थित है? तो यह ग्वालियर में स्थित है। सती प्रथा की भर्त्सना करने वाला मुगल सम्राट कौन था? तो यह अकबर था। किस युद्ध में भारत में मुगल राज्य की नींव पड़ी थी? तो पानीपत के प्रथम युद्ध के बाद भारत में मुगल राज्य की नींव पड़ी थी। अकबर की युवावस्था में उसका संरक्षक कौन था? तो बैरम खान था। अकबर के संरक्षक बैरम खान का पतन कब हुआ? तो 1560 ईस्वी में हुआ था। शाहजहां के समय में महावत खां का विद्रोह की घटना, शाहजहां के समय में महावत खां का विद्रोही घटना कहाँ पर हुई थी? हुई थी या नहीं हुई थी? तो बिल्कुल नहीं हुई थी। किसके समय में कंधार हमेशा के लिए मुगल के हाथ से निकल गया था? तो जहांगीर के समय से कंधार हमेशा के लिए मुगल साम्राज्य के हाथ से निकल गया था। शिवाजी के अंतिम सैन्य अभियान कौन सा था? तो कर्नाटक अभियान अंतिम सैन्य अभियान था। शिवाजी के साम्राज्य की राजधानी कहाँ पर थी? तो रायगढ़ शिवाजी के साम्राज्य की राजधानी थी। प्रसिद्ध चेतक किससे संबंधित है? तो यह राणा प्रताप के घोड़े का नाम है। भारत में 1612 ईस्वी में अंग्रेजों ने अपनी पहली फैक्ट्री कहाँ पर स्थापित की थी? तो सूरत में स्थापित की थी। भारत में पुर्तगाली सत्ता की वास्तविक नींव रखने वाला महानतम पुर्तगाली गवर्नर कौन था? तो अल्बुकर्क था। किस मुगल शासक का वास्तविक नाम अली गौहर था? तो शाह आलम द्वितीय का वास्तविक नाम अली गौहर था। किस मुगल बादशाह का मूल नाम रोशन अख्तर था? तो मोहम्मद शाह का मूल नाम रोशन अख्तर था।
राज्य हड़प नीति किसने प्रारंभ की थी? तो लॉर्ड डलहौजी ने राज्य हड़प नीति प्रारंभ की थी। 20वीं सदी के पूर्वार्ध में देश का भीषणतम अकाल 1942 से 43 में कहाँ पड़ा था? तो यह बंगाल में पड़ा था। स्वामी विवेकानंद का मूल नाम क्या था? तो नरेंद्रनाथ दत्त था। भारत में अंग्रेजी शिक्षा किसके द्वारा लागू हुई थी? तो विलियम बेंटिक के द्वारा लागू हुई थी। रामकृष्ण मिशन का मुख्यालय कहाँ पर है? तो यह वेल्लूर में स्थित है। रामकृष्ण मिशन का संस्थापक कौन था? तो स्वामी विवेकानंद जी थे। अखिल भारतीय किसान सभा सर्वप्रथम कहाँ आयोजित हुई थी? तो लखनऊ में आयोजित हुई थी। 1899 से 1909 के मुंडा क्रांति का नेता कौन था? तो बिरसा मुंडा जी थे। 1857 के बरेली विद्रोह का नेता कौन था? तो खान बहादुर थे। कानपुर के गदर का नेतृत्व किसने किया था? तो नाना साहब ने इस गदर का नेतृत्व किया था। गवर्नर जनरल के कार्यकाल में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस बनी थी, तो लॉर्ड डफरिन के कार्यकाल में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस बनी थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो 1985 में हुई थी। उदारवादियों की कार्यपद्धति का साधन कौन सा था? तो प्रार्थना, याचना, फिर विरोध उदारवादियों की कार्यपद्धति के साधन थे। अगला क्वेश्चन है, शेरे पंजाब किसका उपनाम है? तो लाला लाजपत राय जी का उपनाम है। साइमन कमीशन का भारत आगमन किस वर्ष में हुआ? तो 1928-29 में हुआ था। महात्मा गांधी की हत्या कब हुई थी? तो 30 जनवरी 1948 को हुई थी। चित्रा उपन्यास किसके द्वारा लिखा गया है? तो रविंद्रनाथ टैगोर की कृति है चित्रा उपन्यास। नौजवान भारत सभा किसने स्थापित की थी? तो सरदार भगत सिंह जी ने नौजवान भारत सभा स्थापित की थी। तो दोस्तों ये थे आपके 100 क्वेश्चन का वीडियो। कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं, लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। कल फिर नए वीडियो के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।